Hello everyone, welcome to Oliveboard. My name is Himanshu Sharma और आज का जो हमारा सेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, क्योंकि क्या हो रहा है कि हमारे पास टाइम है बहुत कम और उस कम टाइम में हमें करनी है प्रिपरेशन। तो अब जैसे भी साम दाम दंड भेद बोलते हैं ना, कि सारी चीज़ें हम यूज़ करेंगे और हम हमारे ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स को सिक्योर कर लेंगे। अब चूंकि ये जो सब्जेक्ट है IEIFS, इस IEIFS subject में कौन-कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं that are the most important topics for us, हमारे लिए ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हमें फोकस करना है। तो आप, आप सोचोगे कि सर जैसे मान लीजिए हम पीपीबी की बात करें तो we have the observation of the last previous year कि लास्ट ईयर इस इस सेक्शन से इतने क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो इस साल भी लगभग या पिछले के पिछले साल पूछे गए थे, तो इस साल भी इन, अ, टॉपिक्स पर फोकस रहेगा एग्जामिनर का। बट हम कैसे निकालें भाई, हम कैसे परेशान हो रहे हैं कि कैसे यहाँ पर टॉपिक्स ढूंढ लें, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स किसके, IEIFS की। तो देखो मैं आपको बताता हूँ, एग्जाम पर यह डिपेंड करता है कि किस तरीके के टॉपिक एग्जामिनर को पूछना और पूछना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं बात करता हूँ, if you are preparing for the JAIIB and CAIIB examination, तो यहाँ पर दो नए सिलेक्शन बैचेज हैं, ये आप लोग देख लीजिएगा। English medium batch is going to start from third, thirteenth of the March. This is already started, uh, from twenty fifth Feb. इन दोनों ही बैचेज में अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो कर लीजिएगा बाय यूजिंग कोड हिमांशु। हम सीधे पहुंचते हैं टॉपिक पर। तो टॉपिक ये है कि हम चूज कैसे करें कि कोई भी टॉपिक इंपॉर्टेंट होगा। सबसे पहला हमारे पास ऑप्शन होता है कि उसका हमारी बैंकिंग में क्या एप्लीकेशन है, कि भाई जो भी चीज़ है वो हमारी बैंकिंग लाइफ में किस तरीके से एप्लीकेबल हो, पहला। दूसरा हम क्या करेंगे वो ये देखेंगे कि वो हमारी डेली लाइफ में उसका क्या एप्लीकेशन होगा। अगर वो चीज़ हमें नहीं पता होगी तो as a professional, as a personal हमारा क्या नुकसान हो सकता है। तो बेसिकली ये होता है। और तीसरा ये होता है कि पिछले कुछ एग्जाम्स में it means कि प्रीवियस ईयर को हम क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन उसका ले लेते हैं। किसका? प्रीवियस ईयर का ऑब्जर्वेशन हम ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रीवियस ईयर का ऑब्जर्वेशन का मतलब ये होता है कि लास्ट ईयर इस पूरे के पूरे सब्जेक्ट से कौन-कौन से टॉपिक पूछे गए थे। अब IEIFS का एग्जाम तो हुआ नहीं है, तो फिर प्रीवियस ईयर का हम नहीं देख सकते, लेकिन हम क्या करते हैं कि जो हमारे एग्जामिनेशन से, चाहे वो यूपीएससी हो, एसएससी हो, व्हाटएवर, उन एग्जाम्स में IEIFS पूरा नहीं होता है, बट टुकड़ों टुकड़ों में अलग-अलग एग्जामिनेशन में अलग-अलग तरीके से वो पूछा जाता है। तो चूंकि इंडियन इकोनॉमी और indian financial system की हम बात करें तो इंडियन इकोनॉमी तो हमारा पूरा के पूरा यूपीएससी में कवर होता ही है, IFS का कुछ पार्ट और IFS जो है वो बहुत सारा पोर्शन ऐसा जो आपके पीपीबी में भी काम आ जाएगा। It means हम पीपीबी और IEIFS के कुछ कॉमन टॉपिक्स निकाल लेंगे जिनको हम एक ही बार पढ़ेंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की हम बात करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द मॉड्यूल वन। अब मॉड्यूल वन की मैं बात करूं यहाँ पर, तो जैसे हम आते हैं मॉड्यूल वन पर, मतलब मॉड्यूल ए। मॉड्यूल ए में overview of an Indian economy, इसको जब आप पढ़ोगे तो ये सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी, ये बहुत छोटे छोटे से टॉपिक है, ये तो मैंने पूरे टॉपिक यहाँ पर दिख रहा है। अब इनमें इंपॉर्टेंट क्या है, for example economic planning in India का थोड़ा सा पोर्शन पढ़ेंगे, but NITI Aayog is most important हो जाएगा हमारे लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर में हम सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा फोकस करेंगे। इसके बाद में ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, ये आपके लिए पूरा के पूरा टॉपिक ही बहुत इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक रिफॉर्म इंपॉर्टेंट है। फॉरेन पॉलिसीज में हम जब आएंगे तो यहाँ पर आपको foreign investment and economic development वाला पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को हमें ज़्यादा डिस्कस नहीं करना है। इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन में ऐसे देखा जाए तो बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, आपके लिए कौन कौन सी इंपॉर्टेंट होंगी वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए IMF, World Bank, then after WTO, बस। इसके बाद आपको अगर पढ़ना है तो आप जी ट्वेंटी के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे, जबकि आपके सिलेबस में बहुत सारा यहाँ पर दिया होगा, राइट। आगे चलें, इसके बाद में climate change, sustainable development goal. Climate change नहीं, क्लाइमेट चेंज नहीं हमें पढ़ना है ज़्यादा, हमें फोकस करना है एस डी जी, जो कि हमारे सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो कि यूएनडीपी ने यहाँ पर डिसाइड किए। प्रॉब्लम्स हम क्या फेस कर रहे हैं इंडियन इकोनॉमी, ये हो जाएगा। अब इसमें भी आप देखो इतनी सारी चीज़ों में मैंने बहुत सारी चीज़ों को कंप्राइज कर दिया कि कंप्रेस कर दिया कि ये सारा नहीं, जैसे इसमें से सिर्फ ये पढ़ना, अगर आप देखोगे तो 20% आपका ये है और 80% ये पोर्शन है, तो हमने 20% वाले को चूज कर लिया। ऐसे ही फर्दर जब हम आगे बढ़ेंगे और हम पहुंचेंगे मॉड्यूल बी पर, तो मॉड्यूल बी में हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर जब आप आओगे तो सबसे पहले हम देखते हैं fundamentals of economy, micro and macro economics, types of economy. तो ये हम क्या करेंगे, इसको पढ़ेंगे, लेकिन बहुत शॉर्ट में। इसमें इंपॉर्टेंट होगा जो आपका वो होगा सिर्फ कौन सा, टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज वाला पोर्शन। मतलब फंडामेंटल्स ऑफ इकोनॉमिक्स में आपको बेसिकली माइक्रो मैक्रो को भी अगर फोकस नहीं करोगे तो टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज को फोकस करोगे तो आपका जो काम हो जाएगा। सप्लाई एंड डिमांड ये बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन इसमें सिर्फ आपको क्या करना है, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई और डिमांड को बहुत थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस करना पड़ना है। मनी सप्लाई और इन्फ्लेशन ये बहुत छोटा सा टॉपिक है, ये इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। थ्योरीज ऑफ इंटरेस्ट को आप छोड़ भी दोगे तो चल जाएगा काम, बिजनेस साइकिल छोड़ देना चल जाएगा काम, लेकिन मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी आपको पढ़ना पड़ेगा। System of national accounts, national accounts का सिस्टम छोड़ो, जीडीपी कॉन्सेप्ट को आपको फोकस कर लेना है, जिसमें GDP, GNP, NNP, NDP, NI, PCI, ये सारा के सारा आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। तो ये वाला फोकस कर लेंगे हम। इसमें से क्या करेंगे, सिस्टम ऑफ नेशनल अकाउंट्स को हम ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, हम क्या करेंगे, जीडीपी कॉन्सेप्ट पर फोकस करेंगे। जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, एनडीपी, एनआई और पीसीआई, इसको हम यहाँ पर पूरा अच्छे से क्या करेंगे, कवर अप कर लेंगे। उसके बाद उसके बाद में Indian financial system and overview जब आएगा तो इसमें पूरा के पूरा बहुत बड़ा टॉपिक है। ये जो तीन है ना, ये दोनों जो चैप्टर्स हैं ये बहुत बड़े चैप्टर्स हैं। अब इसमें से क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ये जो इंडियन बैंकिंग स्ट्रक्चर है ना, ये आपको मालूम है क्या है इसमें।
इसमें है कि हमारा जो इंडियन बैंकिंग स्ट्रक्चर है इसको रेगुलेट कौन करता है, वहाँ से स्टार्ट करेंगे। और टाइप्स ऑफ बैंकिंग सिस्टम की पहला बैंक कहाँ से स्टार्ट हुआ था, it mean from the Bank of Hindustan से लेकर के हमारे जो न्यू बैंक्स तक हैं, उन न्यू बैंक्स तक की हम पूरी की पूरी यहाँ पर क्या करेंगे, इसको डिस्कस करते हैं। इसमें ये सबसे बड़ा चैप्टर है आपके मॉड्यूल बी का। तो मॉड्यूल बी में जब आप जाओगे तो ये आपका सबसे बड़ा इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम ओवरव्यू सबसे बड़ा चैप्टर बन जाएगा, राइट। इसके बाद में यूनियन बजट की बात करें तो यूनियन बजट बहुत छोटा सा चैप्टर है, मैं आपको बताता हूँ। इससे ऑलमोस्ट दो क्वेश्चन आएँगे। जब दो क्वेश्चन आने हैं तो इसको हम फोकस कर लेंगे ना। इसके बाद आते हैं इंडियन बैंकिंग स्ट्रक्चर, इन दोनों को हम पढ़ेंगे और ये बड़ा चैप्टर है, इसको आपको छोड़ना नहीं है, ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है। ये दोनों कम से कम दो से तीन मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ मिल जाएँगे। Banking laws, Reserve Bank of India Act 1934, Banking Regulation Act 1949। इसमें वो चीजें आपको फोकस करनी जो बहुत छोटी, licensing of bank, business of bank, licensing हो जाएगी, बिजनेस हो जाएगा, आरबीआई के फंक्शंस हम लोग डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद में बाइंडिंग अप ऑफ अ बैंक, ये यहाँ भी पढ़ेंगे और ये हम पढ़ते हैं कहाँ पर, अमलगमेशन, मर्जर और binding up of the bank PPB में। तो ये वाला दो जगह आपको कवर अप हो जाएगा। इसमें से कुछ एक्ट्स हैं, सॉरी कुछ सेक्शन है जो यहाँ इंडिविजुअली आपको पढ़ने होते हैं, राइट। मॉड्यूल डी पर अगर हम आते हैं तो मॉड्यूल डी में अगर आप यहाँ पर फोकस करते हो, देखो कहाँ कहाँ पर, तो ये आपका जो रिटेल बैंकिंग वाला पार्ट है ना, retail banking and wealth management, इसमें भी आपके कॉमन टॉपिक्स हैं। क्या क्या है देखो मैं बताता हूँ। इस मॉड्यूल और रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट में क्या क्या आपका टॉपिक जो होगा वो कॉमन होगा। देखो नंबर वन, वेट अ मिनट, एक चीज और यहाँ पर हो गई, हाँ हाँ राइट। देखो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले हम बात करेंगे फाइनेंशियल मार्केट। ये रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट में भी आप पढ़ लोगे, तो यहाँ पढ़ो या ना पढ़ो एक ही बात है। Money market, capital market, foreign exchange market, merchant banking, ये पूरा के पूरा कॉन्सेप्ट भी रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट में आपको मिलता है। नहीं पढ़ते हैं तो आप यहाँ पढ़ लो या वहाँ पढ़ लो, लेकिन पढ़ना आपको एक ही बार है, ठीक है। Factor forfeiting and trade receivable discounts, ये आप पढ़ते हो एएफएम में और ये पढ़ते हो आप पीपीबी में भी, ठीक, ये दोनों। Venture capital, retail banking, lease finance and hire purchase, ये भी आपका रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट का पार्ट हो जाता है। Credit rating and credit scoring, इसको आप पढ़ लेना, वेल्थ मैनेजमेंट का पार्ट है, लेकिन ये हमारे IFIs में, IEIFS में इंपॉर्टेंट हो जाता है। Mutual funds, insurance, pension product, para banking, financial services, तो ये जो लास्ट के ये वाले जो हैं ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो हम बात करें अगर पूरे के पूरे 45 चैप्टर्स में से हमें ऑलमोस्ट 30 चैप्टर्स को क्या कर लेना है, 30 यूनिट्स को आपको कवर अप कर लेनी है। कितनी? 30। 30 यूनिट्स कवर अप करोगे तो 70 प्लस मार्क्स तक आप पहुँच जाओगे। मैं बताता हूँ लगभग 70 प्लस मार्क्स आपके कवर अप होंगे जब आप 30 चैप्टर्स को यहाँ क्या कर लोगे, कवर अप कर पाओगे। तो, तो ये हमने क्या किया, डिस्कस किया कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे IEIFS के लिए, वो हम यहाँ पर देख लेते हैं, करेक्ट। चलिए इसके बाद हम आगे आएँगे और मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे पास में दो नए बैचेज हैं, वो अलाइन हो चुके हैं। पहला बैच जो है वो कौन सा है, वो new selection batch English medium और दूसरा है new selection batch bilingual. Bilingual batch twenty fifth Feb से स्टार्ट हुआ है और ये स्टार्ट होना है इसको थर्टींथ ऑफ मार्च से। दोनों ही बैचेज में आप चाहो तो डेमो क्लासेस ले सकते हो, इसकी तो क्लासेस रनिंग है और डेमो भी मिल जाएगा, और इसकी चाहो तो आप डेमो क्लासेस ले सकते हैं। चलिए, तो इसमें अगर आपको ज्वाइन करना है इन दोनों ही बैचेज में, तो चूंकि अभी six March to ninth March, छः मार्च से नौ मार्च के बीच में क्या चल रहा है, होली का ऑफर चल रहा है, राइट। होली ऑफर अगर चल रहा है तो यहाँ मैं बात करूं किसकी, होली ऑफर की, तो ये कब से चल रहा है, सिक्स मार्च से नाइन्थ मार्च तक। इसमें आपको हमारे सारे कोर्सेज पर अप टू फोर्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, फोर्टी परसेंट ऑफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा, राइट। तो जाइए जल्दी से और एनरोल कीजिए अपने आप को हमारे कोर्सेज में और ज्वाइन कीजिए OLIVEBOARD के कोर्सेज को, जहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा रिनॉन्ड फैकल्टीज़ मिलेंगी, जैसे कि सीए है हमारे साथ में, सीए है, सीएस है, पीएचडी हो, एक्स बैंकर्स हैं, आईआईबीएफ के जो, अ, एग्जामिनेशन सेल के मेंबर हैं शिवा सर, ये सारे लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, जिनकी रिसर्च और डेवलपमेंट के बेसिस पर जो कोर्स हम लोगों ने डिज़ाइन किया उस हिसाब से हम लोग चला रहे हैं। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें and do not forget to subscribe the channel, और कमेंट करके बताएं अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much for joining the session. We will meet you in the next session.